दोस्तों, अगर आपका phonepe account deactivate हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है आप यहाँ पर देख सकते हो, योर अकाउंट इज डीएक्टिवेट. ठीक, अगर आपका भी अकाउंट डीएक्टिवेट हो चुका है तो आप इस अकाउंट को वापस से Reactivate कैसे कर सकते हो, आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बता रहा हूं। तो वीडियो आपको कंप्लीट देखना है ताकि आपको पता चल सके कि ये Reactivate होता कैसे है। तो गाइज, Reactivate करने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिल गया होगा कॉन्टैक्ट सपोर्ट का, ठीक है। एक यहाँ पर ऑप्शन है चेंज मोबाइल नंबर का। अगर आपके पास में कोई दूसरा मोबाइल नंबर है जो आपके बैंक में लिंक है तो आप उसमें भी phone pe चला सकते हो। अगर आप चाहते हो कि इसी मोबाइल नंबर का हमारा जो अकाउंट है वो एक्टिवेट हो और यहाँ पर जो है डीएक्टिवेट दिखा रहा है, किसी कारणवश डीएक्टिवेट हो चुका है, तो उसको Reactivate कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर लगा your phonepe account is currently deactivate. ऊपर के स्क्रॉल करना है आपको, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको फिर से मिलेगा कॉन्टैक्ट अस का, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर एक बात और बता दूँ, यहाँ पर क्या लिखा है देखो, आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। यहाँ पर लिखा है tap send submit your activation request, one submit the request and customer support reactivation sent will be contact you between तीन डे हेल्प you with. मतलब यहाँ पर बताया कि अगर आप आ, जो है Reactivate की रिक्वेस्ट हमारे पास डालते हो तो तीन दिन तक आपको वेट करना पड़ेगा। तीन दिन के बाद आपका अकाउंट जो है वो Reactivate कर दिया जाएगा। इसके लिए आपको कॉन्टैक्ट पर क्लिक कर देना है। कॉन्टैक्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कॉन्टैक्ट का जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आएगी इस प्रकार से। अब आपको वो मोबाइल नंबर डालना है जो आपका डीएक्टिवेट है। चलिए मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, ठीक। यहाँ पर आपको कैप्चर भरना होगा। कैप्चर भरने के बाद ही आपको यहाँ पर जो है आगे का प्रोसेस कर, कर, करने का ऑप्शन आएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हमारा रॉबर्ट जो है वो सबमिट हो चुका है। अब यहाँ पर हम सबमिट गेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। एक वन टाइम ओटीपी आएगा, हमको यहाँ पर वन टाइम ओटीपी डालना होगा। ओटीपी आ चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हो छियानवे पचास सात। यहाँ पर आप देख सकते हो Reactivate अकाउंट का ऑप्शन आ चुका। अब ये प्रोसेस सिंपल है, आपको यहाँ पर Reactivate पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको आ, जो है ये पूछ रहा है कि आप पुराने कस्टमर, पुराना मोबाइल जो आपका अकाउंट है वही आप यूज करना चाहोगे या फिर न्यू यूजर्स, ठीक है। तो अब आप अपनी पसंद अनुसार कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर न्यू यूजर्स पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर आपको बताना होगा पोस्ट पेड या फिर प्रीपेड, तो यहाँ पर मैं प्रीपेड पोस्ट पेड क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर जो है अटैच फाइल का एक ऑप्शन है, योर आइडेंटिटी प्रूफ। अब यहाँ पर आपको अटैच फाइल पर क्लिक करके अपनी जो आइडेंटिटी जो प्रूफ है वो आपको अटैच करनी पड़ेगी। मतलब जैसे कि आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ठीक है। वो जैसे आप अटैच करके सबमिट करोगे, आपका जो अकाउंट है वो 24 घंटे के अंदर अंदर दोस्तों Reactivate कर दिया जाता है।
ठीक है, ये प्रोसेस है, सिंपल सा प्रोसेस है दोस्तों, बड़ी आसानी से ये Reactivate हो जाता है। आधार का पैन कार्ड आपको देना होगा, आपका Reactivate हो जाएगा। अगर आपका आधार का पैन कार्ड लगा होगा phonepe में तो वेरिफिकेशन करके Reactivate कर देते हैं। तो ये फीचर्स काफ़ी अच्छा लॉन्च हुआ है दोस्तों। पहले तो कुछ होता ही नहीं था, एक बार डीएक्टिवेट होने के बाद दोबारा Reactivate होता ही नहीं था, बट अभी Reactivate हो जाता है। लेकिन इसमें दोस्तों मिनिमम तीन से पाँच दिन या फिर दस दिन का टाइमिंग लगता है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। पूरा वेरिफिकेशन होने के बाद ही आपका अकाउंट Reactivate किया जाएगा, ठीक है। तो बस वीडियो में इतना ही रहेगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।